Hello friends, my name is Shashank Jain and welcome to my channel Woodofa. और मैं आज आया हूँ एक सुपर डुपर घर में जो कि Woodofa ने बनाया है, जो कि Woodofa ने बनाया है, डिज़ाइन किया और एग्जीक्यूट किया है। और हमें mahagun mezzaria में, ये Sector-78 Noida में एक सोसाइटी है which is a premium society. तो यहाँ पर हम ट्वेंटी थर्ड फ्लोर पे हैं and we are talking about a wonderful 4BHK house कि हमने उस घर में क्या-क्या किया है। तो पहले एंट्रेंस से शुरुआत कर लेते हैं। So this is the entry area. तो इस, अ, सोसाइटी में एक लिफ्ट खुलने के बाद दो ही फ्लैट्स हैं एक सिंगल फ्लोर पे विद अ सर्वेंट एरिया। क्योंकि फ्लैट्स का साइज़ बहुत अच्छा है तो ओवरऑल फॉयर का साइज़ भी बहुत अच्छा निकल आ जाता है। उसको और खूबसूरत बना दिया हम लोगों ने Woodofa के अंदर। So let is how we started. तो यहाँ से हम लिफ्ट से बाहर निकले। If you can see, so this is the first entry. तो यहाँ पर दो लिफ्ट्स हैं, तो इस लिफ्ट से आप बाहर निकलते हैं and then the right there is a flat. तो यहाँ पर हमने एक शू रैक, अ, बनाया है which has drawers and the sections. उसके साथ एक बैठने की गद्दी भी बनाई कि अगर हमें बैठ के जूते पहनने हैं और कुछ काम है तो हम इजीली वो भी कर सकते हैं। तो ये पीछे, अ, क्योंकि दे आर ऑल्सो जेंट्स, तो यहाँ पर उनके लिए एक अच्छा सा फील, अ, महावीर भगवान की एक, आप देखेंगे हमने इसके अंदर मेटल की प्लेट में कट किया और बैकलिट किया और खूबसूरत एक नेम प्लेट टाइप्स, अ, एलिमेंट यहाँ पर बनाया। ये साथ में दो पैनलिंग करी, अ, एलिमेंट्स के साथ, जिससे कि थोड़ी और फील अच्छी आ जाए। थोड़ा गोल्डन का टच लिया, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर गोल्डन के एलिमेंट्स हैं उस veneer paneling के अंदर matt polish के साथ। ये हमने एक वॉलपेपर लगाया। हमें लगा कि इसको ज़्यादा बोल्ड करने की ज़रूरत नहीं है, we can use a good wallpaper to enhance that feel. अच्छा बड़ा सेक्शन है और यहाँ से ये पूरा आपको ग्रैंड एंट्री दिखाई देता है। तो फ्लैट नंबर इज 2312, तो उसकी वजह से ये एक नेम प्लेट यहाँ लगी है। ये एक वीडियो डोर फोन के लिए है और एक टिपिकल नॉर्मल घंटी एक डोर बेल की तरह काम करती है। तो ओवरऑल आप देखोगे तो इसके अंदर ये लूवर की पैनलिंग है जो कि हमने यहाँ पर यूज़ करी। यहाँ पर डिको एंड लूवर को यूज़ करके एक बहुत अच्छा सुंदर, अ, गेट बनाया with a digital door lock. तो ये बायोमेट्रिक लॉक है, डोरसेट, अ, ब्रांड है, अ, हम लोग काफ़ी यूज़ करते हैं डोरसेट का ब्रांड है, गुड प्रोडक्ट्स। तो ये हमने यूज़ करके यहाँ पर ये पूरी ग्रैंड एंट्री, अ, जो घर की होनी चाहिए, जो फील होनी चाहिए, वो यहाँ पर डिज़ाइन कर ली। अब मैं आपको दिखाता हूँ घर के अंदर क्या क्या है। So now we are entering into the house. ये मेन डोर है, मेन डोर आपने बाहर से देखा, अंदर से उसे प्लेन veneer के साथ हमने पैनल अप किया है। यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत bigger painting we have added. इसके पीछे ना एक एम सी बी बॉक्स था, तो we wanted to cover that box और हमें लगा कि इंडिविजुअल एलिमेंट्स लगाने की जगह एक बड़ी सी पेंटिंग लगाते हैं which is a good canvas size painting, जिससे कि ओवरऑल फील इस एरिया की बहुत अच्छी हो जाए। अब ये हमारा एंट्री फॉयर है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और सबसे मस्त चीज़ पता है यहाँ पर क्या है? ये मंदिर। ये एंट्री करते ही हमने एक मंदिर बनाया और ये बहुत ही टाइम लगा, कस्टमाइज़ किया एक एक गोलाई इसकी विनर के साथ और एक एक एलिमेंट इस मंदिर को अच्छा बनाने के लिए काफ़ी समय लगा। उसके बाद हमने इस फॉयर एरिया में एंटर किया, ऊपर ट्रैप डोर्स थे तो उसको अगेन लूवर की पैनलिंग से हमने छुपा दिया, तो पता नहीं लगता है कि वो ट्रैप डोर कौन सा है और नॉर्मल लूवर का सेक्शन क्या बना है। ये एक सिंपल वॉल लाइट है, हमने ये लगाई सो that कि अगर एक मूड lighting का काम करना हो और बहुत ज़्यादा आपको डार्क अप एरियाज नहीं चाहिए और एक रात को बस एक वॉक अराउंड चाहिए तो आप इस लाइट को यूज़ कर सकते हैं। Now we are entering into the main space of the house. ये ड्राइंग रूम है और ये डबल हाइट है, क्योंकि mahagun mezzaria की खूबसूरती यही है कि ये डबल हाइट जो ड्राइंग रूम देता है ना, उसको कितने आप अच्छे से इन्हांस कर सको, ये एज डिज़ाइनर हमारी जिम्मेदारी है। तो हमने क्या किया, तो ये पूरे डबल हाइट एरिया को बहुत अच्छे से डेकअप एंड डेकोरेट किया। तो आप साइड में देख सकते हैं कि दोनों तरफ हमने veneer की पैनलिंग करी, दो वॉल लाइट्स लगाई, साथ में ये मार्बल लगाया पीछे पूरा, ये आप देख सकते हैं विद प्रोफाइल, एंड then ये टिंटेड mirrors के साथ दो वॉल lighting के साथ इसको एक खूबसूरत वॉल बनाया। ये वॉल इटसेल्फ बनाने में we took lot of time and also this lot of cost, subsequent cost of the house has gone behind इस वॉल को अच्छा बनाने के लिए। उसके बाद आप देख सकते हैं एक सिंपल सोबर हमने एक double light chandelier crystal format में यूज़ किया सो that ये ओवरऑल फील रात में अगर हम बैठे हैं तो उसको इन्हांस करे and you feel nicer about it. यहाँ पर एक दीवार थी जो ड्राइंग रूम और डाइनिंग एरिया के बीच में थी, इसको हमने तोड़ दिया एंड एक पार्टीशन एंड पीछे एक hidden crockery and bar unit बनाया, मैं बाद में आपको बताऊंगा। तो ये उस वॉल को हमने इन्हांस करने के लिए we uses this glass pattern और उसके साथ थोड़ा सा डेकोर रखने की हमने स्पेस भी बना दी। तो ये थोड़ा थोड़ा काम एज डिज़ाइनर्स अगर आप करने लगे तो आपकी स्पेस और अच्छी लगने लगती है। ये ऑनिक्स की टेबल है, this is pure onyx. So हमने ये मार्बल को यूज़ करके टेबल को डिज़ाइन कराया एंड एक low chester, this is called as low chester with wooden frame, तो इसको हमने यहाँ पर बनवाया। तो ये ग्रीन और ग्रे का कॉम्बिनेशन यूज़ करते हुए थोड़ा थोड़ा पैटर्न कलर्स डालते हुए इस ड्राइंग रूम को खूबसूरत किया। सो ओवरऑल आप देखेंगे it's a very nice subtle feel and you feel luxury about it. You feel कि यार ये अच्छा लग रहा है, आ, ये सिंपल लग रहा है, ये बहुत ज़्यादा कुछ भरा भरा नहीं है और ये बहुत ज़्यादा गॉडी भी नहीं है। इसके साथ छोटी सी एक पेंटिंग और डाली जो और इस एरिया को कैरेक्टर को इन्हांस करती है। So if you see this kind of a painting, which gives you that right sense, that color, that feel, which has the brown and the green and the orange. It has all of those colors. If you see this painting, green, orange, brown, वो सारे patterns हैं जो इस पूरे एरिया को वो कॉम्प्लीमेंट करते हैं। So that's how we made this drawing room as the masterpiece. So guys, अब मैंने आपको ड्राइंग रूम तो समझा दिया था, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने इसकी लॉबी, इसके डाइनिंग एरिया में क्या-क्या कुछ किया। तो यहाँ से हमने एंट्रेंस से एंटर किया। So this is how we are entering into the dining space. ये घर का कोर पार्ट है और ये कॉमन स्पेस है, पूरे घर को कनेक्ट करता हुआ। तो जैसे ही आप इस डाइनिंग स्पेस में एंटर करते हो तो लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पर एक हिडन बार एंड एक क्रॉकरी यूनिट को इंटीग्रेट किया है। ये एक्चुअली में ड्राइंग रूम की स्पेस थी, यहाँ पर एक दीवार थी, हमने उस दीवार को हटा दिया और उसको थोड़ा सा स्पेस पीछे ले आए जिसको ड्राइंग रूम में भी यूज़ कर पाए और डाइनिंग एरिया में भी कर पाए। फ़ायदा क्या हुआ कि आपको एक ही यूनिट दो जगह यूज़ हो पाया, दूसरी तरफ से वो डेकोर बन गया जैसा कि आपने वीडियो में देखा था, और यहाँ पर ही इस तरफ से क्रॉकरी यूनिट बन गया। इसके साथ ही एक हमने हिडन बार बनाया है। So when you open you can pull this out, ये पूरा एक बार की तरह if you can see तो ऑल द बॉटल सेक्शंस सब इसके अंदर रखे हैं और ये पुल होके बाहर भी आ जाता है। तो अगर मैं इसको बाहर लेके आना चाहूँ ईजिली इसको बाहर लेके आ सकता हूँ, ये मूवेबल है और as per our usage we can use and we when we want to hide और हमें दिखाना नहीं है किसी को तो यहाँ पर हिडन बार के फॉर्मेट में लगा भी सकते हैं। तो ये इसकी ऊपर ड्रॉर्स है, नीचे आई मीन क्रॉकरी रखने की जगह है। तो ओवरऑल ये यूनिट को अगर आप देखो तो kind of a partition and the crockery unit and the TV unit को इंटीग्रेट किया। तो तीन चीज़ें इस पूरे यूनिट में दिख रही हैं। एक तरफ टीवी है which is huge TV unit, दूसरी तरफ एक पार्टीशन है which is a semi see through. मैं यहाँ पर देख सकता हूँ, मिल सकता हूँ और लोगों से बात भी कर सकता हूँ। ये क्रॉकरी यूनिट है जो इसके साथ इंटीग्रेट हुआ। अब इसकी दूसरी तरफ चलते हैं which is the kitchen side of the space. तो यहाँ पर एक अच्छी सी सिक्स सीटर डाइनिंग टेबल है with a good N S L two का मार्बल है इसके ऊपर ब्लैक कलर का, and then there is a purple mauve colour, peach colour को यूज़ करते हुए हमने यहाँ पर इसकी डाइनिंग चेयर्स को डिज़ाइन किया। तो पीछे आप देख सकते हो इसकी डाइनिंग चेयर पे भी फ्लूटिंग का डिज़ाइन है, तो आप ये देख सकते हो। अगर आप थोड़ा मैं जूम करूँ तो यहाँ पर आपको पता लगेगा कि ये भी फ्लूट है। उसके साथ एक बहुत अच्छा सागवान की वुड एंड नीचे रोज गोल्ड का कैप हमने यहाँ पर लगाया है। So overall this is the dining space. ये बिल्डर ने दिया था हमें फिक्स, यहाँ पर यूनिट है नीचे, ऊपर ये ब्लाइंड्स हैं एंड साथ में एक विंडो है which can be slide upon. तो कभी थोड़ा अच्छा मौसम हो या कुछ हो तो आप ब्लाइंड्स को ऊपर कर सकते हो। यहाँ से अब हम एंटर कर रहे हैं किचन की स्पेस में। तो ये किचन है, इस पूरे एरिया को कनेक्ट करती हुई। यहाँ पर ये एक ब्रेकफास्ट काउंटर है विच इज़, इसको भी एक हिडन लोअर के फॉर्मेट में हमने थोड़ा सा हाईलाइट किया है। इसको बेज ब्राउन कलर्स के साथ ऊपर बियांको मैपल करके क्वार्ट्ज मार्बल होता है वो हमने यूज़ किया है।
ऊपर से आप देख सकते हो एक hanging light and another storage space near the counter. बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो डेली यूज़ में होती हैं, आप उसको रख सकते हो। और सबसे अच्छी बात क्या है, यहाँ पर एक इंडक्शन प्लेट भी लगाई है। तो कई बार होता है कि हमारे घर में कोई पार्टी है और हम अपना सामान यहाँ पर रख देते हैं और गर्म होता रहे, तो आप कोई भी चीज़ यहाँ पर रख सकते हो, उसको ऑन कर दो, कनेक्टेबल है। तो लाइक अ होटल में, रेस्टोरेंट में जैसे बुफे काउंटर पे लगा होता है, तो उसी तरीके से एक इंडक्शन का कुक टॉप यहाँ पर लगा है, if you can see. Now I am entering into the kitchen. तो ये किचन है। So kitchen has a good pantry unit. इसके अंदर हमने हाई ग्लॉस यूज़ किया है शटर्स के ऊपर। All of these are acrylic. ये विकर बास्केट है, यहाँ पर इसका एक माइक्रोवेव है। तो ओवरऑल ये एल काउंटर है। इसको आप देख सकते हो कि पूरा L counter with a Moroccan base, ये टाइल लगाई है पीछे, और ये एक बियांको मैपल करके क्वार्ट्ज है जो हमने यूज़ किया है। ये पूरी किचन इज़ फुल मॉड्यूलर, तो you can see lot of elements पूरा इसके अंदर आप देख सकते हो, खूब सारी स्टोरेज है। So you can see lot of storage is there inside the kitchen. तो ये हमने एक फ्लिप लगाया है यहाँ पर, इसको डबल फ्लिप भी बोलते हैं। So for small small elements and थोड़ा डेकोर के लिए भी हो जाता है। तो चिमनी के दोनों तरफ, चिमनी का जो साइज़ है यहाँ पर, this is 900 mm, which is also called as 90 centimetre, which is also called as 3 feet. तो ये तीन फुट की लंबी चौड़ी एक चिमनी लगाई है विद अ कुक टॉप, जो अंडर टॉप हॉब है उसको यहाँ पर दिखाते हुए। तो ओवरऑल आप देखोगे ये एक एरिया कनेक्टेबल था टुवर्ड्स द यूटिलिटी, तो हमने यहाँ पर एक डोर था उसको हटा दिया जिससे कि किचन थोड़ी और बड़ी लग जाए। यहाँ पर एक सर्वेंट डोर था उसको भी हमने बंद कर दिया। तो सर्वेंट रूम जो यहाँ से कनेक्टेबल था घर में उसको बंद करके वी क्रिएटेड अ स्पेस उस तरफ से, वहाँ पर स्टोरेज की और कुछ कुछ चीज़ें हमें बनानी थी तो वो, वो लगा दी। और ये पूरा किचन का पार्ट ऑफ यूटिलिटी बन गया। तो जितना भी बर्तन धुलते हैं, जो भी गंदी स्पेस है जहाँ पे बहुत सारा कचरा होता है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरा फैला हुआ है और वो आराम से यहाँ पर कोई भी आपकी मेड यूज़ कर सकती है। यहाँ पर हमने क्वार्ट्स का सिंक लगाया। ये क्वार्ट्स का सिंक भी एक्चुअल पत्थर का सिंक ही होता है और इसका फ़ायदे बहुत सारे हैं। मैंने कई सारे वीडियोस बनाए हैं क्वार्ट्स और स्टील के सिंक को डिवाइड करते हुए, तो आपको उसमें देखने को मिल जाएगा। एक और चीज़ दिखाता हूँ इस किचन के अंदर which is also very hidden. तो आप जब घूमते हो तो आप देखते हो कि इसकी काउंटर के पीछे भी काफ़ी बड़ी स्पेस है। तो ये इतनी बड़ी स्पेस है, जो आपका आगे ब्रेकफास्ट काउंटर बना था आ, उसके पीछे हमने इतनी सारी स्पेस बना दी कि lot of small small stuff जो किचन का था वो इसके अंदर फिल हो सकता है। ये ऊपर सीलिंग है, यहाँ पर ट्रैप डोर्स हैं क्योंकि ये सेंट्रल एसी है mahagun mezzaria में, तो ये ट्रैप डोर्स को छुपाने के लिए हमने ऊपर हिडन पैनलिंग करी so that it doesn't look like कि यहाँ पर कोई ट्रैप डोर है और कहीं से वो स्पेस खुल सकती है। अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ की लॉबी कैसी है, आ जाओ। तो हम डाइनिंग एरिया, किचन एरिया से बाहर निकले, हमने क्रॉकरी यूनिट के बारे में बात करी थी। Now we are entering into the lobby space. ये यहाँ का घर का सबसे ज़्यादा यूजेबल स्पेस है, ज़्यादा लोग यहीं बैठते हैं।
अब देखें, सो टीवी भी क्योंकि यहाँ पर एक बड़ा टीवी है तो it's a good four seater plus एक डे लाउंज यहाँ पर हमने बनाया कि for a small family gathering, if people are sitting around and laze around, कि कोई संडे है, लेजी संडे है, कोई मैच चल रहा है या शाम को घर आने के बाद थोड़ी देर बैठना चाहते हैं तो वो ये स्पेस को अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। इसकी पीछे की दीवार की बड़ी अच्छी स्टोरी है, मैं आपको बताता हूँ। तो ये this is a leather look laminate, तो ये लेदर का फैब्रिक जैसा होता है, लेदर जैसे एक्चुअली होता है। अगर आप इसको टच एंड फील करेंगे, वीडियो में उतना फील नहीं आएगा। तो ये पूरा लेदर का टोन है, ऐसा लगता है कि लेदर की पैनलिंग करी है। एक छोटी सी स्लीक पतली focus hanging light which gives focus to this particular corner, जो कि एक डेड कॉर्नर था, लाइट लगने के बाद एक काफ़ी ज़्यादा इनहेंस हो गया। एक सुंदर colourful painting on the plain wall and some rose gold strips is just completing the blank look. तो जो ये ब्लैंक लुक था दीवार का और भरा भी नहीं गया बहुत सारी चीज़ों से, एक दो और तीन रोज गोल्ड की profile and a good colourful painting is making this, uh, living room, drawing room, lobby room looks very nice. और ये सब कुछ छोटे-छोटे एलिमेंट्स को जोड़ तोड़ करके किया गया है। दैट्स इट। एक नेस्टेड टेबल, सो ये एक अच्छी नेस्टेड टेबल है which has some storage also. So हमने ये मार्केट से परचेज करी और यहाँ पर इसको फिट इन किया matching to the entire decor and feel. If you now see the ceiling, तो आप देखोगे सीलिंग भी बड़ी अच्छी है। अ, यहाँ पर चारों तरफ हमने पेरिफेरी पीओपी का काम किया और उसके ऊपर वुडन का veneer लगा के थोड़ी सी पॉलिश कर दी, जिससे कि उसको अपना कैरेक्टर, वो प्लेन जो नेस्ट जो बिल्कुल प्लैंक प्लैंक लगता है, वो अच्छा एक वुडन का टोन मैच करता हुआ दिख जाए। यहाँ से अब हम बात करेंगे बेडरूम्स की। इसके नेक्स्ट पार्ट में आपको बेडरूम्स दिखेंगे। गाइज मैं आपको यहाँ का पहला बेडरूम दिखाता हूँ और ये पता लगेगा इस बेडरूम में हमने क्या-क्या काम किया। चलो आओ देखते हैं। So this is their brother's room. तो इसमें हमने क्या किया, पीछे एक क्विल्टेड बेड बनाया। This is a box bed, hydraulic के साथ ओपन हो जाता है। ये पीछे ना देयर इज अ वॉलपेपर, पर ये लगता नहीं है बिल्कुल भी वॉलपेपर जैसा। तो ये वॉलपेपर का एक टोन है, हमने बहुत अच्छा सा यहाँ पर डाला। ये मोल्डिंग्स आजकल काफ़ी ज़्यादा आप देखते हैं मोल्डिंग का पैटर्न यूज़ होता है बहुत सारी जगह पर। तो ये बहुत सुंदर सा एक पैटर्न बनाया with a wall light matching to that wall moulding के कलर से, कि जिससे वो ओवरऑल और अच्छा एक वॉल पैनल का लुक दे और वो बड़ा-बड़ा भी लगे। इस बेडरूम के अंदर आप देख सकते हैं कि स्पेस ज़्यादा नहीं है, बट फिर भी थोड़ा ओपन रखने की कोशिश करी है। सो एक बेड डाला six by six, side tables and एक वहाँ पर couch kind of a seating भी रखी है कि किसी को बैठना है या ऐसे ही थोड़ा बहुत लेज राउंड करना है तो कर सकते हैं। यहाँ पर वुडन फ्लोरिंग है।
और ये ब्लू की टोन में टील ब्लू के कलर्स के हिसाब से बनाया गया है। सो, ना मैं आपको दिखाता हूँ कि देखो इसका जैसे शेयर है दिस इज़ अ शेयर तो इसको ना थोड़ा पैटर्न डाला थोड़ा बोल्ड लुक क्रिएट करने के लिए। उसके ऊपर से हमने एक थोड़ा मेटालिक के टेक्सचर को यूज़ करते हुए एक बेस कर्टेन भी लगाया। अगर मैं इसको खोल दूँ तो इसमें हल्का हल्का मेटल का टच एक फील आती है। यहाँ पर एक बिल्डर ने वार्डरोब की जगह बना के दी थी विच इज़ द नीश तो इस नीश को हमने थोड़ा सा बड़ा करा बाथरूम से थोड़ी सी स्पेस बोरो कर ली और इसको थोड़ा और बड़ा कर लिया। तो यहाँ पर this and this becomes two almirahs अगर मैं इसको खोलूँ तो ये पूरे फुल वार्डरोब के सेक्शंस हैं और डिटेलिंग आप देख सकते हैं। साथ में यहाँ पर ना एक छोटा सा टीवी यूनिट बनाया just to keep the sound system and the bar तो एक बार है, एक साउंड सिस्टम है, थोड़ी सी जगह है तो उसके स्विच पॉकेट सब कुछ उसके अंदर है, वहीं पर छुप जाते हैं। ऊपर एक छोटा सा लेज है, जो एक थोड़ा सा वॉल लाइट के साथ, एक profile light के साथ इन्हांस किया गया है। और इस टीवी के अंदर ना पीछे हमने सोल फिटिंग भी लगाई है, इसको मैं मूव करना चाहूँ तो टीवी को मैं थोड़ा बहुत मूव भी कर सकता हूँ। तो ओवरऑल इस बेडरूम में बात करूँ, ये एक ड्रेसिंग का मिरर है, आपको दिख रहा होगा। ये एक लॉन्ग ड्रेसिंग मिरर, जब आप बेडरूम का दरवाज़ा बंद कर लेते हैं तो आपको फुल ड्रेस होने के लिए जगह मिल जाती है। ऐसी कई सारी प्लेसमेंट हो सकती है। या तो आप इधर जैसे मैंने दरवाज़ा खोलने के पीछे लगाया वहाँ लगा सकते हो, बेड साइड टेबल के साथ में लगा सकते हो, अगर वार्डरोब नहीं है तो टीवी यूनिट के साथ में भी लगा सकते हो। सो डिपेंडिंग अपॉन योर कमरा, डिपेंडिंग अपॉन योर साइज, उसके हिसाब से आप इसको मॉडिफाई कर सकते हो। ऊपर अगर आप false ceiling देखें तो एक सिंपल सी false ceiling with an L shape पट्टा आ, हमने यहाँ पर बना दी एंड थोड़ी सी सरफेस लाइट्स भी लगाई जहाँ पर हम बेस false ceiling नहीं करना चाहते थे, तो we wanted to create that kind of space as well कि वो थोड़ा हर चीज़ ना डाउन ना आए, हर चीज़ बहुत ज़्यादा छोटा छोटा ना दिखे, उसकी वजह से हमने ऐसे क्रिएट किया। सो गाइस, मैं आपको यहाँ का दूसरा बेडरूम दिखा रहा हूँ। ये बिल्कुल सेंटर में है और डाइनिंग एरिया और लॉबी जो हमने अभी ऑलरेडी देखी थी उसके साथ मिलता हुआ है। तो यहीं से आप एंटर करते हो किचन के सामने और ये ग्रैंड मदर्स रूम, ये उनकी दादी का रूम है। चलो देखते हैं इसके अंदर हमने क्या क्या किया। आ जाओ, कम ऑन, दिस इज दादीज रूम। तो इसको ना थोड़ा सिंपल रखने की कोशिश करी एंड uh, हम नहीं चाहते थे कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा कलर्स, बहुत ज़्यादा बल्कि एलिमेंट्स को यूज़ करें। सिंस ये ग्रैंड पेरेंट्स का रूम है तो वी वांटेड कि it should be nice and subtle. तो क्या किया, एक subtle colour brown and beige की फैमिली का यूज़ किया। एक छोटा बेड लगाया यहाँ पर फाइव बाई सिक्स का। सो लोग अक्सर मुझसे पूछते हैं शशांक क्वीन बेड का क्या पर्पस है, तो मैं बोलता हूँ क्वीन बेड से अगर स्पेस इनहेंस हो सकती है तो ज़रूर करनी चाहिए। तो यही फाइव फीट इसकी चौड़ाई है एंड सिक्स फीट इसकी आई मीन लेंथ है। तो उससे फ़ायदा क्या होता है कि रूम थोड़ा और बड़ा लगने लगता है। एक और खूबसूरती इस बेड के साथ, ये इनका पुराना बेड था तो वी रिफर्बिश्ड इट. तो हमने क्या किया, पुराने बॉक्सेस को रीयूज़ कर लिया और बाकी के सारे एलिमेंट्स हमने नए बना दिए। आप देख सकते हो कि यहाँ पर हमने एक छोटी सी टेबल, चाहे वो स्टडी टेबल कह लो आप, थोड़ा सा कोई बैठना चाहता है, चेयर लगाना चाहता है, उसके लिए कर लिया कि इस रूम में somebody wants to spend time with दादी जी तो यहाँ पर बैठ सकते हैं और उनके साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं। एक छोटा सा टीवी यूनिट बनाया यहाँ पर।
देख सकते हो कि उनका मेडिकल का सामान रखने के लिए, जिससे कि रूम पूरा क्लीन रहे, तो उनके मेडिकल के बॉक्सेस हैं, उनके छोटे छोटे जो चीज़ें हमें ग्रैंड पेरेंट्स पेरेंट्स को चाहिए होती है वो सब हमने उसके अंदर कर दी। यहाँ पर दो ड्रॉर्स हैं, यहाँ पर दो आप शटर्स देख सकते हैं। शटर्स होने से क्या है कि बड़ा बड़ा सामान, बड़े बड़े बॉक्सेस भी आ जाते हैं और ये दो ड्रॉर्स हैं जो कि हमने इफेक्टिवली यहाँ पर बना दी। एक टीवी यूनिट लगाया कि टीवी वॉच करना है उनको पसंद है, अगर खुद से बैठना तो बैठ सकते हैं। ये उनकी वार्डरोब है, इसमें हमने कोई छेड़खानी नहीं करी। जो बिल्डर ने नीच दी थी बस इसके ऊपर हमने पूरी वार्डरोब उसी कलर टोन से मैच करते हुए बना दी। अब आप देखोगे इस रूम के अंदर हमने जो बेड का बॉक्स है ना उसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया और नीचे से उसके अंदर एक ड्रॉर बना दी। अक्सर ना हमारे ग्रैंड पेरेंट्स को, पेरेंट्स को मुश्किल होती है सामान को निकालने में, तो अगर ये ड्रॉर होगी तो ड्रॉर से आप इजीली सामान रख सकते हो और यहाँ निकाल सकते हो। इनके साथ जो इनके साइड टेबल्स बनाई वो भी बहुत ईजी कंफर्टेबल साइड टेबल्स बनाई जिससे कि वो अच्छे से यूज़ हो जाए। उसके ऊपर ग्लास के टॉप्स रख दिए कि क्योंकि ये जिको पेंट में था, ये पेंट हुआ हुआ है, एक अच्छा फिनिश टोन में है और ये ख़राब ना हो जाए कुछ भी सामान रखने से या लेस मेंटेन करने से, तो वो हो पाया और उनके लिए ईजी भी हो जाए मेंटेन करना। ये हमने मिरर लगाया विच इज़ अगेन आप कंट्रोल्ड मिरर है, इसको आप बटन प्रेस कर सकते हो और ये बैकलिट हो जाता है। तो ओवरऑल नेट नेट देखो तो room is very simple, sober. छोटे रूम के अंदर बहुत सारे एलिमेंट्स को नहीं डालना चाहिए और उसी से अच्छा बना सकते हो। इस बेड के बैक पैनल को अगर हम देखें तो इसको भी बड़ा सिंपल रखा, ये वॉल है और आप इसको सोचो क्या हो सकता है, ये भी एक वॉलपेपर है। तो इस वॉलपेपर को बस उस साइज के अंदर सेट करके डाला कि दूर से वो as a painting, as a panel का काम करता है, but it's only a wallpaper. So with just a wallpaper you can do so many things. किसी ने नहीं कहा कभी वॉलपेपर ख़राब है, अगर आप उसे अच्छे से यूज़ कर सकें, सही तरीके से बना पाएँ तो बहुत अच्छा लगता है। इसके स्टडी की यूनिट में एक और खासियत है कि यहाँ पर ना वुडन के मोल्डिंग्स लगाए हैं पीछे। ये एक्चुअल एक एक मोल्ड हैंड क्राफ्टेड है और इसको लगाने का पर्पस क्या था कि ओवरऑल उस पूरे टोन को सिंक्रोनाइज कर पाएँ जो बेड के बैक में है, जो मिरर के साइड में है और जो साइड टेबल साइड और स्टडी टेबल के पीछे है। तो all of these elements are placed accordingly so that it looks very nice. तो ये सब कुछ हमने इस रूम में किया। इसका बाथरूम है यहाँ पर, इसके बाथरूम को भी हमने मॉडिफाई किया है। तो बाथरूम थोड़ा छोटा है तो I didn't want to show you, वो आएगा नहीं कैमरा में अच्छे से, पर that's the door for the bathroom. तो मैं बाद में आपको एक्सप्लेन करूँगा ये कलर्स कौन से हैं, मास्टर रूम में जो हम जाएंगे और ये डोर का हैंडल कौन सा हमने यूज़ किया है यहाँ पर, you will be able to watch that. So guys, अब मैं आपको मास्टर बेडरूम में लेके जा रहा हूँ और ये यहाँ का सबसे बड़ा बेडरूम है और सबसे ज़्यादा एक्साइटिंग भी है। चलो come on let's see. So we are into the passage, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर एक, दो और तीन रूम्स हैं इस पैसेज से connected. So I am now entering to the main bedroom of the house which is the master bedroom. Come on see.
तो ये एक बहुत बड़ा मास्टर बेडरूम है। The size is very good. इसको हमने और अच्छे से एनहेंस किया। We didn't want to fill it with lot of spaces, तो हमने क्या किया कि जो रेलेवेंट चीज़ें चाहिए थी ना वो वो यहाँ पर रख दी। For example we added a good king size bed यहाँ पर। उस बेड को एक कस्टमाइज एलिमेंट्स के साथ बनाया। जो पीछे इसका जो बैक क्विल्ट है, this is also very nice. इसको फ्लिप के साथ ये कपड़े के अंदर हमने यहाँ पर इसे बनाया बहुत मेहनत करके। Then this is another quilt manufactured in the factory. पीछे लूवर्स लगाए साइड टेबल्स के साथ, उसके साथ एक यहाँ पर मिरर लगाया which is the tinted mirror. ये पीछे एक वॉलपेपर है just to give the sense and touch of marble, थोड़ा फील थोड़ा टोन अप देने के लिए इसको एक वॉलपेपर लगाया। और बहुत ही beautiful two hanging lights, if you can see they are the decor in the bedroom. उसके साथ ये एक पूरी ग्लास वार्डरोब है for male and female. One wardrobe is for male, one wardrobe for female. दोनों के लिए बहुत सुंदर बहुत बड़ी एक वार्डरोब बनाई विच इज़ बैकलिटेड। तो जैसे ही मैं इसको खोलूंगा तो आप देखोगे तो उसकी लाइट यहाँ पर ऑन हो जाएगी। फिर उसके साथ हमने इस बेडरूम के अंदर एक स्टडी टेबल एंड एक टीवी यूनिट का प्रोविजन इंटीग्रेट किया। So this is the TV unit and the study table integrated together. तो आप देख सकते हो कि क्योंकि बहुत बड़ी वॉल थी, the wall size was approximately 18 feet, तो उस, उसके अंदर हमने 6-7 फीट का ये टीवी एंड एक स्टडी टेबल बनाया। उसकी अपनी वो ड्रॉर है वहाँ पर विच हैज़ अनदर लूवर्स। उसके साथ वही लूवर्स यहाँ पर कंटिन्यू होते हैं। बहुत ही सुंदर दो नॉब्स हैं। अ, बहुत आजकल फैशन प्रोफाइल्स का है, पर नॉब्स भी उतने ही सुंदर लगते हैं अगर आप बहुत इफेक्टिवली चूज़ कर पाओ। तो ये एक बड़ा टीवी लगा। अगेन इस टीवी यूनिट के पीछे कुछ भी नहीं है, this is just the wallpaper. उससे क्या हुआ कि ये पूरी वॉल एक सिंक्रोनाइज टोन में लगी और, और बड़ी-बड़ी लगने लगी। इस बेडरूम के अंदर नेट नेट बहुत सारी जगह थी हमारे पास सामान रखने के लिए, पर हमने नहीं रखा। अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर ड्रेसर पे क्या हुआ। तो आप टर्न कर लो और देखो, तो ये एक अच्छा सुंदर ड्रेसर है विद इन एक सेमी सर्कुलर, अ, हमने शेप में इसको मिरर को कटवाया। उसके साथ अपना उसका, अ, सामान रखने की जगह है, कॉस्मेटिक्स रखने की जगह है, so that Himanshi can clearly and easily get ready, उसको कोई प्रॉब्लम ना हो और वो अपना सारा सामान एक जगह रख पाए। और यहाँ पर चेयर भी लग जाती है अगर आप चाहो तो, तो जो स्टडी चेयर है उसको इंटीग्रेट कर सकते हो, दोबारा यहाँ पर भी लगा सकते हो, और अदरवाइज एक उसको सिंगल चेयर के लिए तरह भी यूज़ किया जा सकता है। तो ये साइड टेबल के साथ कनेक्टेड है, इन सेंस की साइड टेबल अपने आप एक मूवेबल एलिमेंट है, इसको हमने फिक्स नहीं किया है, जैसे कि बेड फिक्स किया है वॉल पे, पर साइड टेबल को फिक्स नहीं किया है। सो दिस इज हाउ ये पूरा 18 फीट बाय 15 फीट का अप्रॉक्सीमेटली पूरा एक बेडरूम है। उसको किस तरीके से खुला खुला रख के और बड़ा बड़ा रखने की फील हमने यहाँ पर क्रिएट करी है। ये, अ, बहुत ही सुंदर, अगर आपको वीडियो में दिख पाए, लाइट ग्रीन कलर के हमने शीयर कर्टेन्स लिए हैं एंड उसके ऊपर base metal, I mean which is strong, थोड़ा सा, अ, पैरेट ग्रीन कलर का विद अ मेटेलिक एलिमेंट हमने यहाँ पर बेस कर्टेन लगाया है। तो ओवरऑल आप देखोगे पूरे कमरे को हमने ब्राउन और ग्रीन की टोन में, मिक्सअप किया है with the base elements and जो बाकी ऑफ वाइट कलर है, क्रीम कलर है, उसको as a tertiary colour, as a supportive colour use किया है। अब मैं दिखाता हूँ इसका बाथरूम कैसा है। काफ़ी बड़ा बाथरूम है और बाथरूम भी बड़ा नाइसर है। आई मीन बाथरूम के अंदर इतनी सारी चीज़ें हैं ना, आपको बड़ा अच्छा लगेगा देखने में। तो now I am this is how we enter into the bedroom. मैं इसको बंद कर रहा हूँ और मैं आपको लेके चल रहा हूँ इसके बाथरूम के अंदर। तो यहाँ पर हम इसकी लाइट ऑन कर सकते हैं और हम लाइट ऑन करने के बाद देखेंगे तो you will be able to see this is the master bathroom. यहाँ पर एक लॉन्ग बड़ी वैनिटी है, दो क्यूबिकल्स हैं यहाँ पर। एक cubicle is for the seat and one cubicle is for the bathing area. ये अलग अंदर के अंदर हो जाता है। यहाँ पर एक बहुत बड़ा सा वैनिटी यूनिट है with lot of drawers, lot of cabinets. एक और यहाँ पर हमने सेक्शन बनाया है फॉर स्टोरेज। तो आप देख सकते हो फॉर लाइक कॉस्मेटिक्स की तरह आप इसको यहाँ छोटी छोटी चीज़ें अंदर चली जाती हैं इसके अंदर और ये ईजिली यहाँ पर यूज़ हो जाता है। ये देखो हमने सब कुछ ये कस्टमाइज़ करके इसको यहाँ पर बनाया है। और ये वाला स्टोरेज भी पूरा कपड़े रखने के लिए, शॉर्ट्स रखने के लिए, छोटी छोटी चीज़ें जो टॉयलेटरीज होती है उसको रखने के लिए बना दिया है। तो ओवरऑल आप देखोगे कि हमने इस बाथरूम को भी मैक्स तरीके से यूज़ किया है, एक और अलमीरा की जगह भी बना दी है। So now you can see when you flip it, now I can show you. So ये हमने एक अलमीरा की जगह बनाई यहाँ पर and it's a full size almirah. तो this is a full size almirah which is there. तो ये भी अगेन मेल फीमेल अलमीरा है और जनरली फीमेल्स के पास ही होती है, आपको पता है मेल्स के पास उतना जगह कोई भी बीवी देती नहीं है, तो ये भी वही है। तो ये सब कुछ हिमांशी के पास है and lot of storage is there for this particular bedroom. And the colour tones are obviously beige and brown, क्योंकि जैसे बाहर थोड़ा सा ग्रीन एंड ब्राउन के टोन को यूज़ किया था, वैसे ही बाथरूम के अंदर भी हमने बेज और ब्राउन को ही यूज़ किया है to make it look very connected and nicer. हालांकि मेरा शुरू से फीलिंग है कि बाथरूम और बेडरूम इक्वली कनेक्टेड नहीं भी हो तो भी चलता है। बहुत सारे लोग को लगता है कि नहीं हम बिल्कुल सिमिलर बिल्कुल कनेक्टेबल बनाएं, I am okay with that. So आपकी मर्जी है, आप इसको सेम कलर टोन से भी बना सकते हो और बिल्कुल फ्लिप अराउंड भी कर सकते हो with the bedroom and the bathroom.